और क्या हालचाल मेरे दोस्तों, मैं आपका अपना sansCARi tawar आज आ चुका हूँ दोबारा एक नई वीडियो लेके। आज हम अपनी Scorpio N के एम आई डी प्लस मीटर के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से हम अपना इंजन स्टार्ट ऑफ कर लेते हैं, इंजन ऑन कर लेते हैं, इसको म्यूट कर देते हैं। तो देखिए आप ध्यान से, ये अपना ये बीच की जो डिस्प्ले है ये डिजिटल है, ये सब रॉ चीज़ें हैं, मतलब ये डिजिटल नहीं है। ये दोनों चीज़ देखिए, जैसे कि मैं इसको ऑफ करके दिखाता हूँ, देखो इसमें लाइट नहीं जल रही है, पर ये ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर आपको सुई वगैरह दिखेंगी, मतलब ये डिजिटल ही नहीं है, ये ये है डिजिटल स्क्रीन, टच स्क्रीन कहते हैं, ये डिस्प्ले है, ये सब रॉ है, ये ये दोनों चीज़ें ये हैं और ये बीच की डिस्प्ले है। तो स्टार्ट करके बात करते हैं। देखिए ऐसे स्टार्ट होता है इसका Instrument Cluster. ये पहले इधर सीट बेल्ट के लिए बोलता है, और इसकी एक और बहुत बढ़िया चीज़ है, जैसे आप ऑन करोगे ना, ये आपसे बोलेगा ये डायरेक्शन चेक करने के लिए टायर की, मतलब देखो जैसे कि मैंने इधर मोड़ दी, मैंने इधर मोड़ दी तो ये दिखाया, जितना मैं टायर काटूँगा उतना देखो वो बोलेगा कि आपका इस साइड में आपके दोनों टायर। इसको एकदम ठीक करते हैं, ठीक करते देखो बीच में दिखा दिया एकदम। अब आते हैं मेन चीज़ों की तरफ, थोड़ा इधर फोकस कर देते हैं। हम्म, अब जैसे कि ये डिस्प्ले हो गया, यहाँ बैटरी का लोगो हो गया, ये आपका पेट्रोल का हो गया, ये आपका वाटर का हो गया, यहाँ आपकी रेंज दिखाएगा, रेंज क्या है ये, और ये आपका एवरेज दिखाएगा। और ये जैप मोड में भी यहाँ पे इसका ऑप्शन है चेंज करने का, और यहाँ पे इसके वॉल्यूम्स के ऑप्शन है, ये इसके क्रूज़ कंट्रोल का है। और यहाँ से जैसे फ़ोन में होता नहीं है सेटिंग, एक बटन दबाते ही सारी सेटिंग खुल जाती है, ऐसे इसका ये वाला बटन सेटिंग ऑप्शन कह लो इसको, इसको ही खोलते ही एक पूरी तरह से सेटिंग खुल जाएगी सारी चीज़ों की। फोकस हो जाए तो आपको थोड़ा समझ आ रहा हो। एक सेकंड रुकिए, मैं पिन्नी हटाता हूँ। देखिए अब एकदम साफ थोड़ा दिख रहा होगा। हम्म, अब यहाँ से इसकी सेटिंग बटन, ये वाला बटन दबा के हम इसकी सेटिंग खोलते हैं। ये ये आ गया आपका फ्यूल इकोनॉमी। यहाँ से आप इसको ये वाला बटन प्रेस करके, ओके वाला बटन करके आप इसको खोल के देख सकते हैं। इसमें आपकी रेंज दिखाएगा, आपका एवरेज दिखाएगा, और इधर आपका डेफ लेवल दिखाएगा कि गाड़ी में कितना है। और, और अगर आपको बैक जाना है तो बैक के लिए भी यही बटन है, इसे आप बैक दबाएँगे तो आप दोबारा वापस आ जाएँगे। फिर बगल में है digital speed drive, drive info है, इसको खोलते हैं तो इसमें आपको डिस्टेंस दिखाएगा और टाइम दिखाएगा, एवरेज स्पीड दिखाएगा, ट्रिप।
ट्रिप ए और बी है इसमें। और यहाँ पे आपकी वॉच दिखाएगा, टाइम दिखाएगा। और नीचे करें तो ड्राइवर अटेंशन लेवल दिखाएगा। तो अब बैक चलते हैं। ये आपका डिजिटल स्पीड वाला ऑप्शन हो गया, इसको आप ऑन कर ले, इसको ओके करते हैं। तो इसमें आपका डिजिटल स्पीड दिखाएगा, मतलब ये तो दिखाएगा ही कि ये टॉर्क, ये तो टॉर्क का हो गया, ये किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो गई। तो यहाँ पे डिजिटल स्पीड दिखाएगा, जैसे गाड़ी 20 या 25 किलोमीटर प्रति आवर चल रही है ना, तो यहाँ पे 25 30 जैसे मतलब डिजिटल चलेगा। और यहाँ पे ये वाला ऑप्शन अगर मैं इसे दबा के रखूँगा तो ये जो दो रो है ना, ये इनकी लाइट्स ऑफ हो जाएंगी, डिजिटल वाली चलने लगेगी। बस देखो, इसको दबा के रखा मैंने, बंद हो गई। दोबारा दबा के रखूँगा तो ऑन हो जाएंगी। चलो अब और चलते हैं। और है हमारे पास ड्राइवर व्हीकल इन्फो, हाँ यहाँ पे आपका टायर प्रेशर दिखाएगा और इसके नीचे आपका टायर का टेम्परेचर दिखाएगा और यहाँ पावर और टॉर्क दिखाएगा डिजिटली। और अपने पास नेविगेशन का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आप जैसे कि जो भी अपने इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर इधर किधर नेविगेशन में इसे ओपन करके जो भी यहाँ पे आप लोकेशन डालेंगे वो यहाँ पे इस इस नेविगेशन में वो दिखने लगेगी चीज़। देखो एक बार, हाँ ये सब दिखने लगेगा जो इसमें दिख रहा है, ठीक है। चलो इधर बैक कर दें इसे और इसमें थोड़ा देखें तो बैक करते हैं। और अब एक ऑप्शन है सेटिंग ऑप्शन। सेटिंग ऑप्शन में वही आपका A F E auto reset, passenger airbag on off करना, ड्रोन डिटेक्शन, टी एम एस और आपका टायर फेल असिस्टेंस और साउंड का ऑप्शन, साउंड चेंज करने का, क्लॉक टाइम चेंज कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं एक टैप करके। बैक चलते हैं और ये है इसकी अलर्ट हिस्ट्री, मतलब जो भी कोई फ्यूल की वार्निंग या आपके किसी टायर में प्रेशर कम है, कुछ भी गाड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो आपको यहाँ अलर्ट आने लग जाता है। तो अभी कोई वार्निंग नहीं है, सही है। तो अभी इसका यही इंफोटेनमेंट सिस्टम है। और जैसे कि ये इसमें ये एक और बटन दे रखा है, ये फेवरेट ये फेवरेट बटन है। जैसे कि बार बार मैं मैं अपना मुझे मैं ट्रैवल बहुत करता हूँ, ठीक है। मेरा क्लस्टर उस फ्यूल इकोनॉमी पे हमेशा रहता है और मुझे कभी मेरे को एक टैप करते ही बहुत ऐसे लोग आगे पीछे नहीं करना चाहते, एक टैप करते ही नेविगेशन पे जाना चाहते हैं। तो मैं ओके करके नेविगेशन पे जो ये वाला बटन है ना, ये वाला, इसको मैं दबा के रखूँगा। ये देखो ये मेरे फेवरेट में चला गया। अब जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैं बैक करता हूँ और मैं जैसे कि व्हीकल इन्फो में चला गया। अब मैं ये वाला बटन, एक बटन दबाते ही अपने मैप पे चला जाऊँगा। ये इसका बहुत बढ़िया फीचर है। चलो, और और एक और चीज़, जैसे कि इसमें ये भी रेड है ये तो इसका मतलब ये जैप मोड पे है। यहाँ से कोई ऑप्शन नहीं है मोड चेंज करने का। ऑप्शन यहाँ पे ये ड्राइव मोड, इसको दबाऊंगा तो ये खुल जाएगा। पहला है जिप मोड, माने इको मोड। ये ब्लू हो गई, इसमें आपका एवरेज और गाड़ी थोड़ी खिंच खिंच के चलती है। ये गाड़ी से बढ़िया एवरेज निकालने के लिए है। ये आ गया आपका जैप मोड, इसमें माइलेज बहुत कम देती है गाड़ी और तेल बहुत ज़्यादा खाती है। स्पोर्ट मोड समझ लो इसे, इस गाड़ी का जैप मोड। इसमें लास्ट एक और मोड है, वो हाईवे के लिए बना हुआ है, जूम मोड। जूम मोड में गाड़ी के इंजन में सबसे ज़्यादा पावर आ जाएगी जूम मोड करते ही। अभी जूम मोड में जा चुकी है। भाई साहब हम तो इको मोड में ही ठीक है, इतना तेल कहाँ से लाएंगे, इसे लाते हैं इको मोड पे। ये आप जो इको मोड पे ठीक रहती है गाड़ी। जो आप ये ड्राइवर ये चेंज करने का है ना, ये zip zap mode drive mode change करने का, वो यहीं से कर सकते हैं। इनसे कुछ कंट्रोल नहीं होगा ड्राइव मोड्स का। तो गाइस यही था आज की वीडियो में। कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर इस वीडियो पे अच्छा खासा रिस्पॉन्स आता है तो मैं अगली वीडियो स्कॉर्पियो, अपनी Scorpio N के पॉजिटिव और नेगेटिव के ऊपर बनाऊंगा। Thanks for watching.